हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। सो दोस्तों, आज के दिन का आखिरी वीडियो है एंड कल वापस बाजार रिज्यूम होने जा रहा है। तो आप सब लोगों को पता है सैटरडे संडे बहुत सारे अपडेट्स आते रहते हैं, प्लस फ्राइडे नाइट भी काफ़ी सारे अपडेट्स आए थे। तो कल के दिन अगर देखा गया तो कौन सी ऐसी चीज़ें रहेंगी जिनके ऊपर बाजार का अच्छा खासा फोकस रहेगा, उसी से रिलेटेड बातचीत एजुकेशनल पर्पस रिलेटेड होने वाली है। तो सबसे पहले तो निफ्टी के ऊपर ही फोकस रहेगा, क्योंकि इंडेक्स लेवल के ऊपर इंपैक्ट डालने के लिए दो अपडेट्स देखने को मिले। एक तो चाइना की ओर से कि उनका जीडीपी वापस इतना कुछ खास देखने को नहीं मिला, ठीक है, तो वहाँ पे चर्चाएं वापस स्टार्ट हो गई, भाई स्टिमुलस पैकेज दे दो वरना तो हालत ख़राब हो सकती है करके। तो ये एक देखने वाली बात है। एंड ऊपर से अगर हम लोग बात करें तो शक्तिकांता दास जी का तो ऑफिशियल स्टेटमेंट आ गया कि रेट कट करना तो काफ़ी ज़्यादा अर्ली हो सकता है, रिस्की हो सकता है, ठीक है। तो इन चीज़ों का इम्पैक्ट कल बाजार के ऊपर कैसा पड़ेगा ये देखना इंटरेस्टिंग पार्ट यहाँ पे होने वाला है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे Jio फाइनेंशियल सर्विसेज के बारे में, इनके नंबर्स भी देखने को हम लोगों को मिल गए, ठीक है। नंबर्स को ऑलरेडी हम लोगों ने कवर यहाँ पे किया था डिविडेंड इनकम के चलते कैसे क्वार्टरली अच्छे देखने को मिल जाते हैं, ईयरली अगर हम लोग बात करें ओके ओके परफॉर्मेंस यहाँ पे रहता है, बट बाजार को ये नंबर कैसे लगे ये देखने वाली बात ज़रूर रहेगी। जे एस डब्ल्यू एनर्जी के ऊपर फोकस यहाँ पे रहेगा, क्योंकि इसके पीछे का रीज़न है कि कंपनी ने यहाँ पे असेट एक्वायर किए ग्रुप के साढ़े तीन सौ, कितना छः सौ तीस करोड़ में, साढ़े तीन सौ नहीं, सिक्स हंड्रेड एंड थर्टी करोड़ में। सो डेफिनेटली जब भी एक्विजिशंस होते हैं, बड़े बड़े चीज़ें यहाँ पे जो चलती है, ठीक है, रिन्यूएबल प्रोजेक्ट्स के रिलेटेड ही ये सारी चीज़ें चलती है, तो इसलिए जे एस डब्ल्यू एनर्जी ये भी रडार के ऊपर रहने वाली कंपनी ज़रूर रहेगी। Then Cochin shipyard की अगर हम लोग बात करें, ये भी फोकस में यहाँ पे रहेगा ही रहेगा, क्योंकि रिसेंटली हम लोग को ओ एफ एस जैसी सारी चीज़ें कंप्लीट होते हुए भी देखने को यहाँ पे मिली थी। तो जो भी बड़े बड़े एक्टिविटीज़ हुए थे उस चीज़ से रिलेटेड जितने भी स्टॉक्स रहेंगे वो वैसे भी फोकस में रखने पड़ते हैं। Then HDFC bank, आप सभी लोगों को पता है, इसमें तो भाई साहब बहुत सारी चीज़ें हो गई अभी। कंपनी के क्वार्टर टू के नंबर हो गए, अच्छे भी हो गए, एन पी ए का परफॉर्मेंस <laughs> खराब हो गया। ऊपर से एच डी बी फाइनेंशियल्स की अगर हम लोग बात करें, वहाँ के IPO की बात उन्होंने कर ली भाई, साढ़े बारह हज़ार करोड़ का IPO आने वाला है, अमाउंट भी बता दिया है, अभी तो बस फॉर्मेलिटीज़ बाकी है, उसके बाद तो IPO यहाँ पे आ ही जाएगा। आपने पहला वाला, इसके आज ही के दिन की अगर हम लोग बात करें, इसके पहले के पहला वाला वीडियो तो आप लोगों ने देखा होगा, वहाँ पे मैंने डिटेल में चीज़ें कवर किए, शेयर होल्डिंग कोटा होगा नहीं होगा करके, कब तक आ सकता है, एंड सारे एक्स वाई जेड जितने भी आपके डाउट्स होंगे वो वीडियो में अगर आप जाओगे तो आपको डिटेल में समझ में आएगा। एनीवेज HDFC BANK कल कैसा रिएक्ट करता है ये देखना इंटरेस्टिंग रहेगा। सिमिलर वे कोटक बैंक भी कैसा रिएक्ट करता है ये भी देखना काफ़ी इंटरेस्टिंग रहने वाला है। इस चीज़ के चलते बैंक निफ्टी फोकस में रहेगा। Then Friday की अगर हम लोग बात करें तो I G L M G L के तो धज्जियाँ उड़ा दी थी, सरकार का एक फैसला पूरी तरीके से इस कंपनीज की बैंड यहाँ पे बच गई। एंड उसके बाद भी आप लोगों को पता ही है कि कंपनी को अगर अपने ऊपर मरहम पट्टी भी अगर करनी है, ठीक है, जो डैमेज हुआ है इसको अगर कंपनी को रिकवर भी करना है तो प्राइस यहाँ पे बढ़ाने पड़ेंगे, ठीक है, यही तो एक ऑप्शन रहेगा। बट फिर भी जैसे मैंने उस वीडियो में आपको डिटेल में बताया कि फिलहाल प्राइस बढ़ाना इनके लिए काफ़ी ज़्यादा मुश्किल यहाँ पे हो सकता है ड्यू टू द इलेक्शन. जिस स्टेट में ये कंपनियाँ काम करती है, जैसे कि एमजीएल की बात करें तो महाराष्ट्र में प्रेजेंस है, आईजीएल की बात करें तो दिल्ली में प्रेजेंस है, ठीक है। सो सरकार किसी भी क्यों ना हो, अगर आप प्राइस बढ़ाते हो यहाँ पे, एंड आप सभी लोगों को पता है ये सिटी गैस डिस्ट्रीब्यूटर्स है, आपके घर में जो गैस आता है पाइपलाइन से, तो ये यही कंपनियाँ यहाँ पे पहुँचाती हैं, ठीक है। सो अगर गैस के प्राइस अगर बढ़ गए तो रूलिंग पार्टी को तकलीफ यहाँ पे हो सकती है। पॉलिटिक्स तो हर जगह पे कूट कूट के भरी हुई है, आप सभी लोगों को पता है। तो इसलिए इवन दो इनके ऊपर नेगेटिव इंपैक्ट देखने को मिल रहा है कि अपने मार्जिन को इंप्रूव करने के लिए कॉस्ट तो बढ़ाना चाह रहे होंगे, बट इलेक्शन तक तो शायद से मुश्किल होगा, ठीक है। उसके बाद एक बार इलेक्शन ख़त्म, फिर उसके बाद तो मतलब देखिए आज नहीं तो कल तो भाई प्राइस तो यहाँ पे बढ़ने वाले हैं, क्योंकि कंपनी खुद के ऊपर तो भाई कैसे कर सकती है, नुकसान ले सकती है, ठीक है। तो डेफिनेटली वो प्राइस तो यहाँ पे बढ़ाएंगे ही बढ़ाएंगे, ठीक है। तो ये चीज़ें हम लोग को होते हुए देखने को यहाँ पे मिलेगी, आज नहीं तो कल तो होने ही होने वाला है। देन मणप्पुरम फाइनेंस, ये भी फ्राइडे के दिन ज़बरदस्त गिरा था, कल कैसे रिएक्ट करेगा देखने वाली बात है। आशीर्वाद माइक्रो फाइनेंस के ऊपर RBI ने रेस्ट्रिक्शन लगा दिया, आप सभी लोगों को पता है, डिटेल में सारे वीडियोस यहाँ पे हो चुके हैं, ठीक है। इस चीज़ के चलते आप अपडेटेड रहते हो, ये पॉइंट्स के चलते कल देखना इंटरेस्टिंग रहेगा। देन जेएम फाइनेंशियल्स की बात करें, इनके ऊपर का जो रेस्ट्रिक्शन था वो RBI ने हटा दिया, तो क्या कल कोई अच्छा यहाँ पे तेज़ी देखने को मिलेगा, ये एक देखने वाली तो बात यहाँ पे ज़रूर रहेगी। तो इन सभी स्टॉक्स को आप ज़रूर एक लिस्ट में सेट करके रख सकते हो। हिंदुस्तान जिंक फोकस में रहेगा, वापस प्रस्ताव भेजा जा रहा है सरकार को कि इसके बिजनेस को स्प्लिट करते हैं करके। अभी देखना पड़ेगा कि सरकार क्या करता है। लास्ट टाइम तो उन्होंने मना किया था क्योंकि जो छोटे शेयर होल्डर्स है उनको इसका कोई वैल्यू नहीं मिलेगा, इसीलिए उन्होंने मना किया था। अभी वापस प्रस्ताव रखकर क्या करने की कोशिश कर रहे हैं वो एक देखने वाली बात ज़रूर रहेगी। देन बात करेंगे जोमेटो फोकस में रहेगा, इसके पीछे का रीज़न इसको भी मैंने वीडियो में कवर किया था कल के आखिरी वीडियो में कि कर्नाटका सरकार की अगर हम लोग बात करें तो उन्होंने एक डिसीजन ले लिया कि जितने भी हम लोग को जोमेटो, ओला, जेप्टो, स्विगी, डंजो जैसी कंपनियां देखने को मिलती है उनके ऊपर एक्स्ट्रा वो सेस लगा रहे। सेस बोले तो टैक्स के ऊपर टैक्स, ठीक है, ट्रांसपोर्टेशन के ऊपर हम लोग को टैक्स लगते हुए देखने को मिलने वाला है, ठीक है। तो इस चीज़ के चलते ऑब्वियसली कंपनी के लिए नेगेटिव ही न्यूज़ ही रहेगी। तो जोमेटो का स्टॉक क्या कल कोई कैसा रिएक्ट करता है वो एक देखने वाली बात तो जरूर होगी। नो डाउट एक पर्टिकुलर रीजन में ही ये चीज़ें यहाँ पे हुई है, not overall country wide, but still ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है। आज कर्नाटका में हुई, क्या पता कल हर जगह पे हो जाए तो कंपनी के लिए दिक्कत वाला माहौल क्रिएट करवा सकते हैं। एमडीएल की अगर हम लोग बात करें तो हम लोगों ने खबर देखी थी स्प्लिट से रिलेटेड, डिविडेंड से रिलेटेड, जो कि दिया नहीं है, कंसिडर करने वाले हैं। तो इसी खबर के चलते हम लोग को फ्राइडे के दिन ये स्टॉक भागते हुए देखने को यहाँ पे मिला था। तो कल कैसे रिएक्ट करेगा देखने वाली बात जरूर रहेगी। टेक महिंद्रा की बात करें, इनके नंबर सामने आए थे तो उसका रिएक्शन देखना यहाँ पे पेंडिंग है, कल समझ में आ जाएगा। तेजस नेटवर्क की बात करें भाई, इन्होंने तो एकदम अफलातून ही नंबर्स दिखाए हैं, ठीक है। क्वार्टरली ईयरली बात कर ले, प्रॉफिट बिफोर टैक्स की बात कर ले, आफ्टर टैक्स की बात कर ले, अर्निंग्स की बात कर ले, हर पैमाने के ऊपर कंपनी धूम धड़ाकेदार परफॉर्मेंस दिखाए। सिर्फ अभी हम ये कह सकते हैं कि नंबर तो मार्केट क्लोज आने के बाद है, बट उसके पहले स्टॉक ऑलरेडी पाँच परसेंट भागा हुआ था फ्राइडे के दिन, ठीक है। अभी और इसमें क्या तेज़ी बनेगी कल के दिन, ये देखने वाली एक कमाल की बात जरूर रहेगी। नंबर्स तो इतने शानदार रहे हैं, चांसेस तो लगते हैं कि भाई स्कोप तो अभी भी पेंडिंग है। नेटवर्क की अगर हम लोग बात करें, नेटवेब टेक्नोलॉजीज, तो इन्होंने भी एकदम अफलातून नंबर्स दिखाए हैं, तो ये भी देखने वाली बात है कि इसका रिएक्शन कैसे रहता है कल के दिन बाजार में। इन्होंने भी फ्राइडे के दिन आप देख सकते हैं तेज़ी ऑलरेडी दिखा दी नंबर आने से पहले ही। देन अगर हम लोग बात करें एमसीएक्स के ऊपर फोकस रहेगा, इन्होंने भी किलर नंबर्स यहाँ पे दिखाए। ये सारी चीज़ें मैं हफ्ते भर में कवर यहाँ पे कर चुका हूँ। ओबेरॉय रियल्टी की बात करें, इन्होंने भी अच्छे नंबर दिखाए, फ्राइडे मार्केट क्लोज आने के बाद इनके नंबर आए थे, इसके ऊपर भी फोकस रख सकते हो। टाटा कंज्यूमर एक average company, but still company ने अच्छे नंबर यहाँ पे दिखाए, एस्टिमेट को बीट किया है, तो कंज्यूमर के ऊपर भी फोकस रहेगा। इंडिया मार्ट की बात करें, बहुत समय के बाद इन्होंने अच्छे नंबर यहाँ पे दिखाए, एस्टिमेट को भी यहाँ पे बीट किया है, ठीक है। वैसे तो एस्टिमेट इसके पहले भी उन्होंने बीट किया था, अभी कल देखने वाली ज़रूर बात रहेगी क्या इंडिया मार्ट को अभी जो लगातार जो गिरावट हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रही थी, आप देख सकते हो, उसके बाद तो ये फ्लैट ही हुआ था, तो क्या यहाँ से वो उड़ पाएगा या नहीं उड़ पाएगा, क्या बड़े इन्वेस्टर को वो इंप्रेस कर पाए या नहीं कर पाए, ये हम लोग को इस सवाल का जवाब कल के दिन देखने को मिल जाएगा। सो इंडिया मार्ट फोकस में रहना चाहिए। नेक्स्ट अगर ये हेल्थ केयर वाली जो कंपनी है दोस्तों, तो इसके ऊपर आप फोकस रख सकते हो, इनके नंबर भी हम लोग को काफ़ी इंप्रेसिव देखने को यहाँ पे मिले हैं। देन गिरावट से रिलेटेड भी मैंने आज के दिन वीडियो बनाया था, इसमें पाँच कंपनीज तो फोकस में यहाँ पे रखनी ही है, ठीक है। ये वाली कंपनी भी आप देख सकते हो। नेक्स्ट ये जो पेपर एंड बोर्ड वाली कंपनी है, इसमें भी नंबर ख़राब थे, डालमिया भारत के नंबर ख़राब थे, ठीक है। डिटेल में वीडियो ऑलरेडी हो चुका है दोस्तों। एसेंशिया की अगर बात करें एंड हाई एनर्जी बैटरीज की भी बात करें, इनके नंबर में इतना तो दम नहीं था, तो बाजार कल किस प्रकार से रिएक्शन दिखाता है ये देखना इंटरेस्टिंग जरूर रहेगा। नेक्स्ट अगर हम लोग कल के दिन की अगर हम लोग बात करें दोस्तों, तो काफ़ी सारे बड़े बड़े कंपनी के नंबर हम लोग को देखने को यहाँ पे मिलने वाले हैं। सो सबसे पहले तो अगर हम लोग बात करें तो आप देख सकते हैं Bajaj housing finance limited first time list होने के बाद अपने नंबर दिखाने जा रहा है। काफ़ी इंटरेस्टिंग, मैं तो काफ़ी एक्साइटेड हूँ, देख लेते हैं कैसे नंबर रहेंगे। अभी कंपनी तो है बड़ी, एवरेज ही परफॉर्मेंस एक्सपेक्टेशन के हिसाब से रहेंगे, बट स्टिल चेक कर लेंगे। नेक्स्ट ये जो कंपनी छोटी कंपनी है, बालू फोर्ज की बात करें, बट ये भी कमाल का परफॉर्मेंस अभी तक दिखा चुकी है, इसके भी नंबर्स आप चाहो तो कल पढ़ सकते हो। देन आगे बढ़ेंगे दोस्तों तो सेमीकंडक्टर में काम करने वाली कंपनी सीजी पावर के नंबर आने वाले हैं, ज़रूर नोट करके आप चलना है। थोड़ा सा और आगे अगर हम लोग बढ़ेंगे, ठीक है, हर एक कंपनी के नंबर इंपॉर्टेंट होते हैं, आप चाहो तो ग्रेविटा के नंबर देख सकते हो, इंडियन बैंक के नंबर देख सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है। उसी के साथ साथ अगर हम लोग और आगे बढ़ेंगे तो बजाज ग्रुप की कंपनी महाराष्ट्र स्कूटर के नंबर देखने को मिलेंगे, नैल्को के नंबर देखने को मिलने वाले, ज़रूर चाहो तो पढ़ सकते हो। देन राजरतन के नंबर देखने को यहाँ पे मिल जाएंगे, ज़रूर इसको स्टडी कर लेना। देन रूट मोबाइल के नंबर आप पढ़ सकते हो यहाँ पे। इसके प्रमोटर हम लोग को बदलते हुए देखने को मिल गए, पहले अलग प्रमोटर थे, अभी अलग हो चुके हैं, सो ज़रूर इनको नोट करके रख लेना, ये कंपनियाँ काफ़ी इंटरेस्टिंग रहेगी। देन थोड़ा सा और अगर आगे बढ़ेंगे तो स्वराज इंजीनियरिंग ये भी एक काफ़ी इंटरेस्टिंग कंपनी है, ज़रूर इसके नंबर को भी पढ़ना इंपॉर्टेंट रहेगा। देन अगर हम लोग बात करें one of the most important UltraTech cement की अगर हम लोग बात करें भाई, ये तो निफ्टी फिफ्टी वाली कंपनी है, सीमेंट सेक्टर की नंबर वन कंपनी है, तो इसके नंबर कैसे आते हैं ये बाकी सीमेंट के जितने भी कंपनीज है उनको एक अंदाज़ा ज़रूर देगा। यूनियन बैंक के नंबर को भी आप चाहो तो स्टडी यहाँ पे कर सकते हो, ठीक है। ऐसे बहुत सारी कंपनियां हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। वेंडेट को भी आप चाहो तो पढ़ सकते हो, ठीक है। अभी तो जैसे मैं अगेन कह रहा हूँ, ये अभी हम लोग थोड़ा सा इसको ट्रैक तो कर पा रहे हैं, एक टाइम ऐसा आएगा कि एक एक दिन में सौ सौ डेढ़ सौ दो सौ कंपनी के नंबर आएंगे, तब तो पढ़ना हर किसी को काफ़ी ज़्यादा मुश्किल टास्क यहाँ पे होने वाला है। सो ज़रूर इनके ऊपर आपका फोकस होना चाहिए। देन दोस्तों एक इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसको नोट करके चलना, कौन सा, मुहूर्त ट्रेडिंग। दीपावली यहाँ पे आने वाली है, ज़्यादा टाइम अभी बचा है नहीं। फर्स्ट नवंबर को आपको पता ही है लक्ष्मी पूजन है, एंड लक्ष्मी पूजन के टाइम पे ही मुहूर्त ट्रेडिंग होता है। मतलब एक नवंबर को मार्केट तो क्लोज रहेगा, बट एक मुहूर्त ट्रेडिंग मतलब एक विंडो ओपन की जाती है, ठीक है, तब मतलब शेयर बाजार ओपन यहाँ पे रहेगा। एक घंटे के लिए मार्केट ओपन होता है, उसका टाइम यहाँ पे रिलीज कर दिया जा चुका है छः बजे से लेकर सात बजे तक। यस, हम शाम की यहाँ पे बात कर रहे हैं, ठीक है। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग रहता है, ठीक है। इसके ऊपर भी हम लोग वीडियो बनाएंगे, जितना हो सके जानने की कोशिश जरूर करेंगे। देन GST से रिलेटेड मैंने एक वीडियो बनाया था, आप सभी लोगों को याद है, जीओएम ने GST काउंसिल को कुछ सिफारिशें भेजी है, तो इस चीज़ के चलते बहुत सारे कंपनीज को आप स्टडी कर सकते हो, खास करके इंश्योरेंस वाली कंपनियां, लाइफ और हेल्थ इंश्योरेंस वाली जो कंपनियां हैं, ये भी रडार के ऊपर रख सकते हो, क्योंकि बोला जा रहा है इनके ऊपर GST कुछ हद तक हटाया भी जा सकते हैं या फिर पूरा एग्जाम भी किया जा सकता है। तो ठीक है दोस्तों, जितने इंपॉर्टेंट कंपनियां थी सारे मैंने कवर कर लिए, चाहो तो आप इनको पढ़ सकते हो। वीडियो अच्छा लगा हो तो चाहो तो लाइक एंड शेयर कर सकते हो। मिलते हैं कल, तब तक के लिए बाय।